हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Decode Indian. I am sure आपको Auto-Debit Transactions के बारे में ज़रूर पता होगा, आप इसका इस्तेमाल भी करते होंगे। जैसा कि आपको इसके नाम से पता चल रहा है, ऑटो डेबिट यानी कि ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट से एक महीने के बाद या फिर दो महीने के बाद या फिर एक पर्टिकुलर पीरियड के बाद कुछ पैसे काट लिए जाते हैं किसी service के लिए। जैसे कि ओ टी टी प्लेटफॉर्म हो गया, उसमें क्या क्या आता है, नेटफ्लिक्स आता है, हॉटस्टार आता है, अमेजॉन आता है। अगर आप उन सब का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपने नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन लिया एक महीने का, तो आपको यहाँ पे दो सौ निन्यानवे रुपये देना पड़ेगा। तो आप पेमेंट के लिए मान लेते हैं कि debit card का इस्तेमाल करते हैं, तो आप कैसे पेमेंट करते हैं, आपको सारा डिटेल्स डालना पड़ता है, उसके बाद आपको एक महीने का सब्सक्रिप्शन मिल जाता है। उसके बाद आपको नेटफ्लिक्स जो है एक ऑप्शन देता है recurring पेमेंट का। ये क्या होता है, अगर आप recurring पेमेंट को सेलेक्ट करेंगे तो अगले महीना सेम यही अमाउंट one hundred and ninety nine rupees आपके अकाउंट से कट जाएगा सब्सक्रिप्शन के लिए, और ऐसा हर महीना लगातार होता जाएगा। यही बेसिकली Auto-Debit Transaction होता है। तो इसके लिए Reserve Bank of India ने नया रूल लागू किया है जो कि अगले महीने से लागू हो जाएगा। बेसिकली देखिए ये नया रूल क्या है, reserve, Reserve Bank of India ने कहा है कि जितने प्रकार के भी recurring ट्रांजैक्शन हैं जो कि debit card से होते हैं, credit card से होते हैं, या फिर Unified Payment Interface यानी कि UPI से होते हैं, इसके अलावा जो prepaid पेमेंट instruments होता है, मान लीजिए गूगल पे हो गया, फ़ोन पे हो गया या फिर पेटीएम हो गया, इन सबसे जो होता है उसको अब एडिशनल फैक्टर authentication यानी कि AFA के अंतर्गत लाया जाएगा। अब अभी क्या होता है देखिए, अभी आप अगर एक महीने का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो एक बार आपको ऑथेंटिकेशन जो भी पूरा, अ, डिटेल्स वगैरह होता है, आपकी जो मंजूरी होती है वो आपको एक बार ऑथेंटिकेशन आपको कराना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे अब होगा क्या कि जितने बार भी आपके अकाउंट से पैसे कटेंगे हर बार जो है एक एडिशनल फैक्टर authentication होगा। यानी कि साधारण शब्दों में कहूँ तो हर महीने आपसे पूछा जाएगा कि आपके अकाउंट से इस service के लिए, इस service के लिए इतने पैसे काटे जा रहे हैं और आपको यहाँ पे मंजूरी देनी पड़ेगी, तभी यहाँ पे आपके अकाउंट से पैसे कट जाएँगे। अब आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि Reserve Bank of India के द्वारा ऐसा किया क्यों जा रहा है। तो देखिए होता क्या है कि मान लीजिए कि आपने नेटफ्लिक्स का जो सब्सक्रिप्शन लिया था वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, आपने recurring पेमेंट को सेलेक्ट कर दिया था, हर महीने आपके अकाउंट से इतने पैसे कट जा रहे थे, तो चार पाँच महीना के बाद आप बहुत बिजी हो गए, आपके पास टाइम ही नहीं बच रहा था कि आप नेटफ्लिक्स पे कुछ मूवी वगैरह देख सकें। अब आपने सोचा कि चलो इसका जो मैंने सब्सक्रिप्शन लिया है उसको मैं हटा देता हूँ, लेकिन अब आपके पास टाइम ही नहीं बच रहा है कि आप सब्सक्रिप्शन हटाने वाले प्रोसेस से गुजरें। इसकी वजह से क्या होता है कि लगातार एक महीना दो महीना का जो है आपका सब्सक्रिप्शन कट जाता है, सब्सक्रिप्शन का जो भी पैसा है वो आपका कट रहा है और आपके पास टाइम नहीं मिल रहा है, ठीक है। और सबसे खास बात यह है, सबसे जो इंटरेस्टिंग बात है वो ये है कि ये जितना भी आपका recurring पेमेंट होता है, चाहे वो ओ टी टी प्लेटफॉर्म के लिए हो या फिर अगर मान लीजिए आपने, हम्म, जो कोई न्यूज़ वेबसाइट वगैरह हो गया, हिंदू हो गया, न्यूज़ लॉन्ड्री हो गया या फिर कुछ भी हो गया, अगर आपने उसका सब्सक्रिप्शन लिया है तो बैंक आपको नोटिफिकेशन नहीं भेजती है कि इस पर्टिकुलर सब्सक्रिप्शन के लिए जो है आपके अकाउंट से पैसे कट रहे हैं। अब कभी-कभी तो ऐसा होता है कि आपके अकाउंट से पैसे कट जाते हैं, तब आप बहुत देर तक सोचते हैं कि अच्छा कैसे कटा, तब आपको याद आता है कि हाँ मैंने इसका सब्सक्रिप्शन लिया था, इसके वजह से मेरे अकाउंट से पैसे कटे हैं। तो यहाँ पे इन सब चीज़ को ठीक करने के लिए Reserve Bank of India ने कहा है और फ्रॉड वगैरह को भी देखते हुए कि एक एडिशनल फैक्टर ऑथेंटिकेशन को लाया जाएगा recurring ट्रांजैक्शन के लिए। बेसिकली देखिए यहाँ पे 2019 में ही इस चीज़ को प्रपोज किया गया था, लेकिन क्योंकि यहाँ पे तीन लोग आते हैं, पहला लोग, पहला जो पूरा फैक्टर हो गया, पहला जो पॉइंट हो गया, ये आप हो गए, ठीक है, आप किसी service को अवेल करते हैं। दूसरा मर्चेंट्स हो गया, ओटीटी प्लेटफॉर्म हो गए, या फिर अगर आपने कुछ ईएमआई वगैरह से लिया हुआ है, फ्लिपकार्ट से या फिर अमेजोन से लिया है, या फिर अगर आप हर महीने जो है जियो का रिचार्ज करवाते हैं उसके लिए आपने recurring पेमेंट को सेलेक्ट किया हुआ है, एयरटेल का रिचार्ज करवाते हैं, तो ये सारा हो गया, मर्चेंट्स हो गया। और तीसरा क्या हो गया, तीसरा पॉइंट हो गया हमारा बैंक। तो बैंक यहाँ पे बेसिकली आप बैंक को क्या देते हैं, इंस्ट्रक्शन देते हैं कि आप हर महीने इन मर्चेंट्स को इतना पैसा दे दीजिए, जब भी ये मर्चेंट्स आपसे पैसा मांगे इस पर्टिकुलर service के लिए तो आप इतना पैसा दे दीजिए। और बैंक को यहाँ पे जो आप ये इंस्ट्रक्शन देते हैं वो क्या कहलाता है, Standing इंस्ट्रक्शन या फिर ई मैंडेट भी इसे कहते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये कैसे पॉसिबल हो पाएगा। अब बैंक का काम यहाँ पे रहता है कि आपको मैसेज वगैरह भेजे कि आपके अकाउंट से पैसे भेजने हैं, तो बैंक ऐसा करती नहीं है, जिसके वजह से जो है हर महीने आपके अकाउंट से पैसे कट जाते हैं और आपको पता भी नहीं चलता है। तो यहाँ पे बैंकों को एक नए सिस्टम को अपनाने के लिए थोड़ा टाइम देना, थोड़ा टाइम दिया गया था Reserve Bank of India के द्वारा, और कहा गया था कि ये जो एडिशनल फैक्टर ऑथेंटिकेशन है वो 1 अप्रैल 2021 से लागू हो जाएगा। लेकिन उसके बाद भी जो है बहुत सारे जो बड़े-बड़े बैंक हैं, जैसे कि H D F C bank हो गए, आई सी आई सी आई बैंक हो गए, उसके अलावा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो गए, इन्होंने कहा कि इन्हें थोड़ा सा और टाइम चाहिए। और उसके बाद Reserve Bank of India ने छः महीने का और समय इन्हें दे दिया। तो 1 अक्टूबर 2021 से फाइनली ये जो पूरा रूल है वो लागू होने वाला है। अब आपके अकाउंट से जब भी पैसे कटेंगे इन सब service के लिए तो आपको एक मैसेज भेजा जाएगा, आपको बताया जाएगा कि आपके अकाउंट से पैसे कट रहे हैं, किस लिए कट रहे हैं, ये सारी जानकारी आपको दी जाएगी। और यहाँ पे 31 मार्च 2021 का सेंट्रल बैंक का जो सर्कुलर था उसमें साफ तौर पे कहा गया था कि इसके बाद अगर कुछ भी डिले होता है बैंकों के द्वारा इस फैसिलिटी को अपनाने के लिए, तो फिर बैंकों को जो है कठोर एक्शन से गुजरना पड़ेगा। अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि कौन-कौन से प्रोविजन है, बेसिकली किस तरीके से ये जो पूरा नया रूल है वो काम करेगा। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे कहा गया है कि 1 अक्टूबर के बाद से जितने भी recurring ट्रांजैक्शन होते हैं Standing इंस्ट्रक्शन पे, यानी कि बैंकों को जो भी इंस्ट्रक्शन मिला हुआ होता है आपसे कि आपके अकाउंट से इतने पैसे काट करके इस पर्टिकुलर मर्चेंट को दे दिया जाए, वो सारे ट्रांजैक्शन को, वो सारे यहाँ पे recurring ट्रांजैक्शन को एडिशनल फैक्टर ऑफ ऑथेंटिकेशन के अंतर्गत लाया जाएगा, ऐसा यहाँ पे कहा गया है। इसमें होगा क्या बेसिकली, इसमें देखिए आपका जब पैसा कटने वाला होगा, मान लेते हैं कि आपका जो है तेईस तारीख को, तेईस सितंबर को आपके अकाउंट से नेटफ्लिक्स का जो आपने सब्सक्रिप्शन लिया था वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, उसका पैसा कटने वाला है। तो यहाँ पे चौबीस घंटे पहले आपके फ़ोन में एक नोटिफिकेशन आएगा। ये नोटिफिकेशन एसएमएस के थ्रू आ सकता है या फिर ईमेल के थ्रू आ सकता है और इसमें सारी जानकारी दी जाएगी। इसमें नेम ऑफ द मर्चेंट होगा कि नेटफ्लिक्स के लिए पैसा कट रहा है, कितना पैसा कट रहा है, तो वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ ये होगा। डेट और टाइम होगा कि बाईस सितंबर को कट रहा है, रात के नौ बजे ये कटेगा। उसके अलावा रेफरेंस नंबर होगा, ठीक है, और रीज़न होगा कि क्यों कट रहा है, कौन सा सब्सक्रिप्शन आपने लिया है। ये सारी इस नोटिफिकेशन में जानकारी होगी। उसके अलावा ये जो नोटिफिकेशन होगा उसमें एक ऐसा ऑप्शन होगा जिससे कि आप तुरंत इस जो सब्सक्रिप्शन है आपका उससे आप बाहर निकल सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। इसके अलावा देखिए, मान ले मान लीजिए कि कभी जो है आपका ये रिकरिंग पेमेंट जो है ये पाँच हज़ार से ज़्यादा आ गया, ठीक है, तो इस कंडीशन में आपको एक वन टाइम पासवर्ड दिया जाएगा और जब तक आप उस वन टाइम पासवर्ड को कहीं पे आपको पुट करने बोला जाएगा, जब तक आप उसे इंटर नहीं करेंगे तब तक आपके अकाउंट से पैसा नहीं कटेगा। मान लीजिए कि जैसे आपने कहीं इलेक्ट्रिसिटी बिल जो है उसमें भी आपने रिकरिंग पेमेंट का, उसको इलेक्ट्रिसिटी बिल को पे करने के लिए रिकरिंग रिकरिंग पेमेंट का आपने सिस्टम अपना के रखा है, तो कभी क्या होता है कि आपका जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है वो पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा आ जाता है, तो आपको क्या मिलेगा, एक ओ टी पी मिलेगा और जब तक आप ओ टी पी को इंटर नहीं करेंगे तब तक आपका जो पैसा है वो पैसा आपके अकाउंट से नहीं कटेगा। लेकिन यहाँ पे एक बात बताना ज़रूरी है, आपको पता होगा कि नेट बैंकिंग वगैरह का इस्तेमाल करके भी बैंकों को यहाँ पे रिकरिंग पेमेंट का इस्तेमाल बहुत लोग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर कोई बैंक अकाउंट का इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है, कोई भी बिल को पेमेंट करने के लिए, तो उसके लिए यहाँ पे बदलाव नहीं आएगा। पहले जैसे आपके पास कोई मैसेज नहीं आता था, अभी भी आपके पास कोई मैसेज नहीं आएगा। अगर जो आपका पेमेंट है हर महीने का रिकरिंग पेमेंट वो बैंक अकाउंट के थ्रू होता है तो। लेकिन अगर आप बैंक के डेबिट या फिर credit card का इस्तेमाल करके रिकरिंग पेमेंट कर रहे हैं तब आपको यहाँ पे एक अक्टूबर के बाद से मैसेज आएगा। म्यूचुअल फंड हो गया, ई एम आई वगैरह हो गया, इसका भी अगर आप हर महीने भर रहे हैं बैंक अकाउंट से तो भी आपको मैसेज नहीं आएगा। देखिए, जब से ये कानून लागू हुआ है तब से हमारे देश में जो डिजिटल सर्विस ऑपरेटर्स हैं, जो ओवर द टॉप यानी कि ओ टी टी प्लेटफॉर्म है, उनको यहाँ पे डर लग रहा है कि वो जो अपना कस्टमर है उसको ये यहाँ पे खो देंगे, क्योंकि ये जो एक काम होगा वो टीडियस काम होगा। जब उनको बार बार मैसेज आएगा तो कस्टमर को यहाँ पे ऑथेंटिकेट करना होगा कि हाँ हमारे अकाउंट से बेसिकली जो है ये पैसे कट रहे हैं। तो ऐसा कहा जा रहा है ओ टी टी प्लेटफॉर्म के द्वारा कि इससे वो अपने कस्टमर को लूज़ कर सकते हैं। अब आपको ये बताना है कि आप इस पूरे सुविधा के बारे में क्या सोचते हैं, हमें अपना ओपिनियन जरूर बताइए।